तीन साल तक दो लोगों ने अपने घर के अंदर एक लाश को छुपा कर रखा और अपनी ही माँ को बड़े फ्रिज में उसके टुकड़े टुकड़े करके वहीं पर रखा हुआ था और तकरीबन तीन साल तक वह लाश उनके घर में ही फ्रिज के अंदर पड़ी रहती है। आखिर क्या होता है इस घटना के पीछे और क्यों ऐसा किया गया था उस महिला के साथ, पूरी सच्चाई यहाँ पर हम जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना पश्चिम बंगाल के कलकत्ता के बेहाला की है और यह घटना 2018 की है दोस्तों। बड़ी ही दिल दहला देने वाली घटना है। इसके बारे में जब भी कोई सुनता है तो रूह तक कांप जाती है। यहाँ पर क्या होता है, एक गली के लोगों को दूसरे साइड में एक घर बना हुआ है। उस घर के अंदर दो लोग रहते हैं, पिता और पुत्र। उनके ऊपर थोड़ा सा उनको शक है, यानी कि पड़ोसी शिकायत करते हैं कि जो पड़ोस में रहने वाले पिता पुत्र हैं वो न जाने किस कैटेगरी के हैं, वो अच्छे नहीं लगते हैं और उनकी गतिविधियों के ऊपर उन पड़ोसियों को शक है। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो माँ होती है उस घर के अंदर उसकी मौत हो चुकी है और जो पिता है उसकी उम्र है नवासी साल, यानी कि 89 ईयर ओल्ड हैं वो, और एक बेटा है 45 साल का। और ये किसी से ना बात करते हैं, ना किसी के शादी ब्याह में जाते हैं, ना किसी से मतलब रखते हैं, यानी कि एक संदिग्ध हालत में ये रहते हैं पिता और पुत्र। माँ की मौत हो चुकी है तीन साल पहले।
पिछले कुछ दिनों से ये लोग बड़ी ही अजीबोगरीब हरकतें कर रहे थे, यानी कि इस तरह की हरकतें जो कि लोगों को रास नहीं आ रही थी। उनको लग रहा था कि भाई कुछ ना कुछ तो इनके साथ गड़बड़ है। और उनके घर में दो दो एसी, यानी कि जो बड़े बड़े एसी होते हैं जो कि कमर्शियल यूज के लिए होते हैं, घर के लिए एसी होता है दो टन का या डेढ़ टन का, एक टन का भी लगा लेते हैं बहुत से लोग, परंतु यहाँ पे इन्होंने तीन तीन चार चार टन के एसी लगाए हुए थे जो कि कमर्शियल यूज के, यानी कि कोई कॉल सेंटर है या फिर कोई ऑफिस है या कोई कंपनी है उसके अंदर यूज में होते हैं। और इसी तरह के दो बड़े बड़े डी फ्रीज, डी फ्रीज बोला, एक तो फ्रीज होता है जो घर के लिए होता है वो होता है 200 लीटर 300 लीटर हद से हद इतना होता है, लेकिन 400-500 लीटर का जो होता है उसे बोला जाता है डी फ्रीज। और दो डी फ्रीज उन्होंने अपने घर में लगाए हुए थे। इस चीज़ को देखकर जो वहाँ पे गली वाले होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा शक होता है। वो लोग सोचते हैं कि भाई ऐसा क्या है, और ना ही वो लोग किसी से ज़्यादा बातें करते थे, यानी कि अगर कोई उनके पास आता भी था तो उसको टाल मटोल करके वहाँ से भगा दिया करते थे। और ना ही कोई त्यौहार मनाते थे, ना ही किसी से कोई उनके घर पे कोई गेस्ट वगैरह आता था। बिल्कुल इस तरह से रहते थे कि भाई अगर इनसे कोई बात करेगा तो जाने कितना बड़ा भेद खुल जाएगा या फिर कुछ ऐसा हो जाएगा जो नहीं होना चाहिए।
अब यहाँ पर जैसे दोस्तों उन्होंने बड़े-बड़े फ्रिज लगाए हुए थे घर के अंदर, तो पड़ोसी उनसे जाकर पूछते भी हैं कि भाई इतने बड़े-बड़े फ्रिज और एसी की ज़रूरत क्या है, तुम तो दो लोग हो और फिर दो लोगों के लिए इतने बड़े इस सामान की ज़रूरत ही क्या है। तो यहाँ पर उनको जवाब मिलता है कि उनका जो बेटा है, जो बुजुर्ग आदमी थे जिनका नाम होता है यहाँ पर गोपाल मजूमदार जो कि नवासी वर्ष के हैं, वो पब्लिक से कहते हैं, यानी कि पड़ोसियों से कहते हैं कि उनका बेटा लेदर इंडस्ट्री में काम करता है, इसलिए बड़े बड़े फ्रिज लाकर यहाँ पर रखे हुए हैं। लेकिन यह कोई संतुष्टिजनक जवाब नहीं था। बड़े बड़े फ्रिज और एसी रखे हुए हैं तो क्या लेदर का जो माल है सारा वो उनके घर में ही रखा हुआ था? वह तो सिर्फ और सिर्फ जॉब करने के लिए जाया करते थे।
तो साथियों, जैसे ही पड़ोसी इन सब चीज़ों को देखते हैं तो उसी के साथ वो लोग जाते हैं पुलिस स्टेशन और वहाँ पर जाकर इस पूरी घटना को बताया जाता है। जैसे ही कलकत्ता के जो डिप्टी कमिश्नर है वो इस केस के बारे में सुनते हैं तो पुलिस की एक टीम का गठन करते हैं और उसके साथ आप भी जाकर वहाँ पर तहकीकात के लिए पहुँच जाते हैं। जैसे ही पुलिस वहाँ पर पहुँचती है तो उसके बाद घर के अंदर प्रवेश किया जाता है पुलिस के द्वारा और जाने के बाद वहाँ पर देखा जाता है, जैसा पड़ोसिया ने बताया था कि वहाँ पर दो बड़े बड़े फ्रिज और दो बड़े बड़े एसी हैं। हालाँकि उस घर के अंदर केवल दो सदस्य थे, एक बाप और एक बेटा। लेकिन वहाँ पर दो बड़े बड़े कमर्शियल यूज वाले एसी और कमर्शियल यूज वाले डी फ्रिज रखे हुए थे घर के अंदर। तो पुलिस घर के अंदर जाती है और जाने के बाद उन फ्रिजों को खोलकर देखा जाता है।
और उन फ्रिज के अंदर एक बुजुर्ग औरत की लाश पड़ी हुई थी। जैसे यह नज़ारा पुलिस देखती है तो पुलिस भी हैरान रह जाती है कि आखिर यह बुजुर्ग औरत की लाश किसकी है इनके घर में, और इस लाश के लिए ही इन्होंने बड़े-बड़े डीप फ्रीजर और बड़े-बड़े एसी लगाए हुए हैं, जिससे कि घर के अंदर से बदबू बाहर ना जा सके। तो दोस्तों, यहाँ पर उस लाश को पुलिस अपनी जांच में ले लेती है और फिर इनसे पूछती है कि यह लाश किसकी है। तो यहाँ पर पुलिस को बताया जाता है कि यह लाश उसी घर की मालकिन, जिसका नाम होता है बीना मजूमदार, यानी कि उस घर में तीन लोग रहा करते थे, एक गोपाल मजूमदार जिसकी उम्र होती है नवासी साल और उसकी पत्नी बीना मजूमदार और उनके साथ उनका बेटा सुब्रता मजूमदार। सुब्रता मजूमदार की दिमागी हालत थोड़ी सी खराब थी। तो ये लोग रहा करते हैं यहाँ पर, और जो औरत होती है जिसका नाम बीना मजूमदार है, उसकी लाश उन डीप फ्रीजर और उनके अंदर वहाँ पर उस कमरे के अंदर पुलिस को मिलती है।
अब उन सब चीज़ों को देखने के बाद जो पुलिस होती है उसका भी दिमाग घूम जाता है कि भाई अपने ही घर के सदस्य की डेड बॉडी को इस तरह से इन लोगों ने क्यों रख रखा है। और वहाँ पर जो भी लोग होते हैं, यानी कि अड़ोस पड़ोस के मोहल्ले वाले, गली वाले, जो भी लोग उन पुलिस के साथ वहाँ पर आए कि इस चीज़ को बताने के लिए पुलिस स्टेशन गए थे, वहाँ से पुलिस को लेकर आए थे, तो उन सभी लोगों के भी दिमाग घूमने लगता है कि भाई ऐसा क्यों हुआ।
और पुलिस वाले जब यह जानते हैं, जब उनको पता लगता है कि यह लाश इस फ्रिज के अंदर तीन साल से रखी हुई है, यानी कि 17 अप्रैल 2015 को यहाँ पर यह लाश रखी गई थी। दरअसल उस घर की जो मालकिन होती है जिसका नाम बीना मजूमदार है, 17 अप्रैल 2015 को उसको कार्डियक अरेस्ट आता है और उसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। और मौत होने के बाद अब क्या होता है, आस पड़ोस के लोग लाश के बारे में पूछते हैं और वहाँ पर एक तरह से कहते हैं बैठने के लिए, शोक मनाने के लिए आते हैं। तो यह जो बाप बेटे होते हैं यह कहते हैं कि हमने अपनी पत्नी के शरीर के अंगों को दान दे दिया है क्योंकि उसकी इच्छा थी कि मेरे शरीर के अंगों को दान दे दिया जाए और उसकी जो डेड बॉडी है बची हुई वह वहीं पर मोर्चरी में रखी हुई है। तो यह बात सुनकर के अड़ोसी पड़ोसियों को लगता है कि यार कितने अच्छे और कितने भले मानस हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं था कि लाश तो घर के अंदर ही रखी हुई है।
तो दोस्तों अब जानते हैं इसके बारे में कि ये लाश तीन साल तक उन लोगों ने अपने घर में इस तरह से क्यों रखी हुई थी। यहाँ पे इस बात के लिए खुलासा होता है तो वो जो घर का मालिक होता है वो बताता है कि मैं और मेरी पत्नी दोनों के दोनों फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया में लगे हुए थे, यानी कि जॉब करते थे वहाँ पर, यानी कि उन दोनों की सरकारी नौकरी थी और सरकारी नौकरी होने के कारण उन दोनों की पेंशन भी आती, पेंशन जिसको बोलते हैं वो भी आती थी। और जो इनका बेटा था सुभद्र,
सुब्रता,
सुब्रता मजूमदार, बेटा ही कह दो डायरेक्ट में
सुभ्रता ही कह देना, सुब्रता क्या है, सुब्रता मजूमदार।
जो इनका बेटा था सुब्रता मजूमदार, वो थोड़ा दिमाग से ऐसे ही है।
तो उसकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी खराब थी। जो बेटा था का नाम था सुब्रता मजूमदार, उसकी उसका जो दिमागी संतुलन था वह थोड़ा सा खराब था। और यहाँ पर वह जो पति पत्नी थे सरकारी कर्मचारी थे और पत्नी को यानी कि बीना मजूमदार को तकरीबन पचास हजार रुपये पेंशन मिला करती थी।
तो दोस्तों जैसे ही उसके अकाउंट में पेंशन आया करती थी तो उसको जो बेटा होता है वो डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड जो होता है उससे निकाल लिया करता है। लेकिन यहाँ पे जो सरकारी महकमे की पेंशन जो मिलती है उसमें कभी कभार बायोमेट्रिक का भी यूज किया जाता है।
हाँ,
बायोमेट्रिक का मतलब होता है जैसे थंब इंप्रेशन वहाँ पे लगाना होता है और उसके बाद ही आपकी जो पेंशन है वो अकाउंट से निकलेगी।
और बेटा मृत्यु के बाद यानी कि जब माँ की मृत्यु हो जाती है तब भी वह पेंशन को लगातार निकाल रहा था। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, माँ की पेंशन रुक ना जाए इसलिए बेटे ने साजिश रची। और साजिश भी क्या थी,
साजिश यह थी कि उसके शरीर को यानी कि उनके जो उसकी जो माँ का पूरा के पूरा शरीर था, डेड बॉडी थी, उसको सेव करके रखा जाए ताकि कभी अगर बायोमेट्रिक की जरूरत हो तो दोस्तों इनके अंग से यानी कि इनके थंब इंप्रेशन से बायोमेट्रिक की जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर दिया जाए और इन इनकी जो पेंशन है वो ना रुके, यानी कि ये सरकार से इसी तरह पैसा ऐंठते रहें।
कई यानी कि कई बार बैंकों के अंदर ज़्यादातर तो समय यही होता है कि भाई एटीएम कार्ड से आप पेंशन निकाल सकते हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है जीतू भाई, बैंक वाले थंब इंप्रेशन मांगते हैं। यहाँ तक भी मान जाते हैं कोई इंसान बीमार है तो चलो बूढ़ा बड़ा है, घर पे है, ठीक है, लेकिन इतना तो वह ज़रूर मांगते हैं कि भाई कम से कम अंगूठा तो लगवा कर ले आओ उससे।
इसमें ऐसा होता है दोस्तों कि जो थंब इंप्रेशन वाली बात सुदेश सर ने कही है, इसका कारण यह है कि जो पेंशन सरकार देती है तो उसमें यह होता है कि बाई चांस अगर व्यक्ति मर जाता है तो उसका थंब इंप्रेशन कहाँ से लगेगा। और यही एक सबसे बड़ा रीजन है कि तीन महीने के अंतराल में एक बार थंब इंप्रेशन पेंशन वाले का जरूर चाहिए होता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो उस आदमी की पेंशन जो है रुक जाती है। फिर उसके बाद उस आदमी को वहां पे जाना पड़ता है और जाने के बाद प्रूव करना पड़ता है कि भाई मैं अभी जिंदा हूं, मेरी पेंशन चालू की जाए।
तो दोस्तों, यहाँ पर आपने देखा इस कहानी का यहाँ पर खुलासा होता है। एक बाप बेटे घर के अंदर अकेले रहते हैं और वह अपने घर में इस तरह से संदिग्ध हालत में रहते हैं। पड़ोसियों को उनके ऊपर शक हो जाता है और वह पुलिस बुलाते हैं। पुलिस जब वहाँ पर आती है तो देखती है घर के अंदर बहुत सारे फ्रिज रखे हुए हैं और फ्रिज के अंदर उनकी माँ की लाश रखी हुई थी, यानी कि उस घर की मालकिन की लाश रखी हुई थी। और जब पूछा जाता है कि यह क्यों रखी हुई है तो बताते हैं कि यह तो पिछले तीन साल से रखी हुई है, क्योंकि यह सरकारी नौकरी में थी, इसकी पेंशन आती थी और पेंशन वह बेटा निकाला करता था और उसके थंब इंप्रेशन की ज़रूरत पड़ती थी, तो इसलिए लाश को जलाया ही नहीं, पेंशन के चक्कर में लाश को वहीं पर फ्रिज करके रखा हुआ था। तो यह खुलासा यहाँ पर इस कहानी के अंदर होता है दोस्तों। तो आज के ज़माने में ऐसे भी लोग हैं, इससे आगे पुलिस अपनी कार्रवाई करती है उन बाप बेटों के ऊपर और यहाँ पर इनके ऊपर मुकदमा भी दर्ज किया जाता है।
तो आप लोग समझ सकते हो कि कलयुग अपनी चरम सीमा पर है। एक इंसान पैसों की खातर अपने ही घर के सदस्य की बॉडी का अंतिम संस्कार नहीं करता है।
नहीं करता। और किसी और की लाश होती तो चलो देखा भी जाता, अपने ही घर के परिजन की लाश को इतने दिनों तक घर के अंदर सेव करके रखना बहुत खतरनाक सा लगता है दोस्तों, हर कोई।
आप लोग आप लोग समझ सकते हो एक बेटा वो कैसा होगा जो पैसों के लिए अपनी माँ का अंतिम संस्कार नहीं कर सकता। वो पति कैसा होगा जो पैसों के लिए अपनी बीवी का अंतिम संस्कार नहीं कर रहा था,
तो इस तरह की घटनाएं देश और दुनिया और समाज के अंदर हो जाती हैं। इन चीज़ों से हमें बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है कि मानवता भी कोई चीज़ होती है, हर जगह पर सिर्फ पैसे ही मायने नहीं रखते हैं। दोस्तों, यहाँ पर अपनी माँ को वह उसका अंतिम संस्कार भी उस बेटे ने नहीं किया था, उसको मोक्ष भी नहीं मिला था यहाँ पर, यानी कि वह एक तरह से कहते हैं तो तीन साल तक अपनी माँ को मुक्त भी नहीं होने दिया। मरने के बाद कहते हैं मुक्ति मिलती है, लेकिन बेटे ने पैसों के लालच में अपनी माँ को तीन साल मरने के बाद भी कैद रखा।
यानी कि उनकी आत्मा को मुक्त नहीं होने दिया। यहाँ पर आप लोगों को इस कहानी से क्या सीख मिलती है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बाकी दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है इसके बारे में भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर करें।
दोस्तों, देखते रहिए हमारे चैनल Tirchhi Baat को, और यहाँ पर हम ऐसी स्टोरीज लेकर आते हैं जिनसे हमको सीख मिलती है। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आएंगे, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, ऐसे कृत्यों को ना करें, जीवन में जिंदा दिली से रहें और अपनी नेक छवि समाज के अंदर बनाएं। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।